Hello and welcome my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइस ये हमारी javascript की बेसिक सीरीज चल रही है और आज हम पढ़ने वाले हैं डेट मेथड। तो गाइस आइए जानते हैं डेट मेथड क्या होता है और इसको कैसे यूज़ करते हैं। Welcome back. तो गाइस देखिए मैंने यहाँ पर एक HTML डॉक्यूमेंट खोला हुआ है और इसका रिजल्ट हम यहाँ देखेंगे गूगल क्रोम में। तो आइए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम एक वेरिएबल बना लेते हैं और वेरिएबल का कोई नाम दे देते हैं, जैसे मैंने नाम दे दिया डी, और इसके बाद इक्वल टू लगाकर यहाँ पर हमें हम क्या करते हैं, डेट स्टोर करते हैं। तो डेट को स्टोर करने के लिए जो मेथड है वो है देखो न्यू और डेट। न्यू जो है वो स्मॉल लिखा जाएगा और डेट का डी कैपिटल, ठीक है। और इसके बाद पैरेंथेसिस लगाइए और यहाँ पर इसको सेमीकोलन लगाकर लाइन ब्रेक कर दीजिए। अब ये जो न्यू डेट है, ये न्यू डेट जो मेथड है ये हमारा सिस्टम की डेट को उठाएगा और सिस्टम की डेट को उठाकर डी वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगा। और अब हम डी वेरिएबल को प्रिंट करा लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर डी वेरिएबल को प्रिंट कराता हूँ और मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट राइट इसी में बॉडी में प्रिंट कराता हूँ, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और यहाँ पर क्या करता हूँ इसमें डी को ऐसे प्रिंट करा लेते हैं और इसे सेव करते हैं। तो देखो यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन आ गई, यानी डे भी आ गया और देखो डेट भी आ गई और टाइम भी, और देखो इसमें टाइम जोन भी आ गया। तो देखो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर मिल जाती है। वो इन्फॉर्मेशन जो अभी का टाइम है, अभी की डेट, अभी का टाइम, सारा जो हमारे सिस्टम का है वो सब यहाँ पर उठा लिया। अब क्या होता है देखिए यहाँ पर अगर हमें सिर्फ हमें डेट चाहिए, डेट यानी मार्च ट्वेंटी थ्री और ये पूरा ये जो ऊपर का पार्ट है डेट वाला ये चाहिए, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो देखो उसके लिए यहाँ पर डी के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर टू डेट स्ट्रिंग हम एक मेथड लगा देंगे। तो हमने लगा दिया देखो टू डेट और स्ट्रिंग, हमने लिख दिया टू डेट स्ट्रिंग और इसके बाद यहाँ पर पैरेंथेसिस लगाइए और इसके बाद सेव कीजिए। सेव करते ही देखो यहाँ पर आ गया वेडनेसडे मार्च 23 2020, मतलब डेट आ गई यहाँ पर, देख रहे हैं आप। तो अगर इस तरह से डेट चाहिए तो यहाँ पर हम लगाते हैं देखिए मेथड टू डेट स्ट्रिंग, ठीक है। अब इसके अलावा और भी बहुत सारे मेथड्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर अगर आपको चाहिए सिर्फ ईयर तो हम लगाएंगे देखो getFullYear. अगर हम लगाते हैं getFullYear और सेव करते हैं तो देखो जो ईयर होगा आपका आज का, जो अभी ये जो ईयर चल रहा है वो देखो आ गया यहाँ पर 2022। अगर आपको यहाँ पर चाहिए देखिए मंथ, तो मंथ आपको आ जाएगा देखो M O N T H month. अगर आप मंथ दे दें, सेव करें, देखो मंथ आ गया सेकंड मंथ। तो देखो यहाँ पर टू क्यों आ गया, मार्च को टू क्यों मान रहा है, वैसे तो थ्री नंबर होता है मार्च, मतलब जो मंथ है वो थ्री नंबर है, लेकिन ये जीरो से स्टार्ट करता है। जनवरी को वो जीरो करेगा, जीरो मानेगा, और फरवरी को वन और मार्च को टू। तो ऐसे एक पीछे मतलब जीरो से स्टार्ट करता है, तो ये ग्यारह यानी दिसंबर बारह होता है ना, बारहवां नंबर, तो उसको ये ग्यारह नंबर मानता है, ठीक है। तो इस तरह से गेट मंथ। तो ऐसे ही इसमें बहुत सारे मेथड्स हैं, देखिए स्क्रीन पे लिखे हुए आपको नजर आ रहे होंगे, बहुत सारे मेथड्स हैं, उनको आप लगा सकते हैं और उन सारे मेथड्स को इस तरह से आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर यह बताता हूँ कि ये जो मेथड्स हैं ये हमारी जो करंट डेट है उसको ले रहे हैं, ठीक है। हम अपनी डेट भी डाल सकते हैं, खुद की डेट भी हम डिसाइड कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे वो भी देख लीजिए। तो उसके लिए देखो न्यू डेट के बाद पैरेंथेसिस में कोट्स में लगा दीजिए आप जो भी आप डेट चाहते हैं। जैसे मैंने लगाया देखो जनवरी, मैंने जनवरी लगा दी, जनवरी टेन और इसके बाद टू थाउजेंड टेन मैंने ये लिख दिया। अब देखो ये जो न्यू डेट मैंने यहाँ पर फिक्स की है, अब मैं यहाँ पर सेव करता हूँ तो देखो यहाँ पर 2010 आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि हमने यहाँ पर फिक्स कर दिया कि ये वाली डेट है जनवरी 10 और देखो ये 2010। अब देखो इसमें आप कुछ भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हम करते हैं देखो गेट डेट, तो देखो यहाँ पर डेट जैसी करेंगे गेट डेट, सेव करें तो देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, टेन आ रहा है। देखो टेन, जनवरी टेन है ना, तो देखो टेन आ रहा है। अब देखो इसको हटाकर भी अगर आप देखें तो देखो फुल में अगर आप यहाँ पर जाएं तो देखो संडे आ रहा है, जनवरी टेन जनवरी टू थाउजेंड टेन में संडे था, और देखो बाकी का टाइम वाइम कुछ हमने डिसाइड नहीं किया तो ये सब जीरो जीरो आ गया। तो इस तरह से आप अपनी मर्जी से भी यहाँ पर डेट डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। मैं इसको अभी हटा रहा हूँ। तो मैंने जितने भी मेथड आपको स्क्रीन पर लिखे हुए दिखाए थे उन मेथड्स को आप गेट के साथ यूज़ करके देखें। अब मैं आपको बताता हूँ सेट के साथ यूज़ करना। तो सेट के साथ जितने मेथड यूज़ होते हैं वो भी आप स्क्रीन पर लिखे हुए देख रहे होंगे, ये सारे के सारे हम सेट के साथ भी यूज़ करेंगे। चलिए तो करके देखते हैं इनका प्रैक्टिकल। तो अगर हमें डेट सेट करनी हो तो अभी हम क्या कर रहे थे, इस डेट के अंदर लिख रहे थे, लेकिन हम यहाँ पर अलग से भी डेट सेट कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे देखो, वो यहाँ पर हम लिखते हैं देखो डी और डॉट हम लिख देंगे देखो सेट, और अब हम क्या करते हैं यहाँ पर सेट करने के बाद में और हम लिखते हैं फुल ईयर। मैंने फुल ईयर सेट करने के लिए दिया setFullYear, और पैरेंथेसिस के अंदर मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ 2010 मैंने लिख दिया देखो, ठीक है। अब आप देखिए जैसे मैं इसको सेव करूंगा, सेव करूंगा देखो यहाँ पर 2010 आ गया। देखो बाकी का सब कुछ उसने वैसे ही ले लिया। देखो ट्यूसडे मार्च 23 और देखो ये 2010, बात समझे। तो जो भी आप यहाँ पर सेट करेंगे तो मैं इसको थोड़ा नीचे कर रहा हूँ ऐसे, थोड़ा अच्छे से दिखाई दे, तो देखो वो यहाँ पर आ जाएगा। तो ऐसे ही आप यहाँ पर डेट सेट कर सकते हैं, जैसे setDate आप कर दीजिए, मैंने कर दिया setDate, और डेट करने के बाद मैंने यहाँ पर कर दिया ट्वेंटी डेट कर देता हूँ, देखो ट्वेंटी, और सेव किया, सेव करने के बाद देखो ट्वेंटी मार्च आ गया, ठीक है। अब एक से ज़्यादा भी सेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप ऐसे ही करके डी डॉट सेट और अब वही फुल ईयर आप कर दीजिए, जैसे मैंने आपको बताया था। मैंने 2010 कर दिया और इसको मैंने लाइन ब्रेक कर दिया, सेव किया तो देखो 2010 और 20 डेट भी आ गई। बात समझे, बस यहाँ पर डे सेट नहीं कर सकते, डे जो है वो ऑटोमेटिक लेता है डेट के हिसाब से। बाकी का आप डेट सेट कर सकते हैं, ईयर सेट कर सकते हैं, मंथ सेट कर सकते हैं, आवर्स मिनट सेट कर सकते हैं, गेट भी कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको गेट और सेट के जितने मेथड्स है वो सब बताए, लेकिन मैंने यहाँ पर करके आपको थोड़े से दिखाए हैं। आप उन सबको एक एक करके देखें, प्रैक्टिकल करके देखें और उसको इंप्लीमेंट करके देखें, पढ़ते रहें और मेहनत करते रहें। तो आज ये था हमारा छोटा सा tutorial डेट का, डेट मेथड का। तो कैसा लगा आपको tutorial? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और अगर गाइज आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.